मुझा प्राइब प्राइब प्रदसा धक्ष चुने खान ने जिला परशासन से हत्यारे को ग्रफतार कर अस्पिडि ट्राइल के जरिये फांसी देने यहों 25 लाख रुपे मुझा देने की भी मांग की उन्होंने कहा कि नासरी गंज के चीनी बेवसाई अमित कुमार की निर्मम तरीके से गोली मारकर हत्य से समाज काफी आक्रोशित है उन्होंने जिला पुलिस परशासन से बेवसाई वर के लोगों को पर्याप सुरक्षा देने की भी मांग की आपको बता देका प्राधियों नासरी गंज के चीनी बेवसाई अमित कुमार को गत गुरु आरको गोड़ी गोला थाना च्छेतर के बराधि गोला पुल के समीप गोली मार कर हत्या कर दी और रुपईयों से भारा बैग लेकर हरार हो गया है अमित कुमार नासरी गंज में जिनी का थुक बेवसाई करते थे इस घटना के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं है और अएदर प्रशासन के राज में परसासन प्हEAL है अब लेकर चेकर के चaries खेसी खाना हुआ। इसमे पूरे बिशार।枝 देखना हो गया है और अभी तक कईक काम नहीं हूआ और नासरी घंज के परसासन के बीडियों सियों पालुग के चक्कर में परिशान हैं, कभी कमस्ग में एक सब्सक्राइब के परिवार में घटना हुआ, इंसानियात के नात है भी लोग कमस्ग महां देखने नहीं गए, यह बहुत दुख की बात है। 525 मीटर सणक, तथा करगार फोली पत से कंटिहरा भाया तेंदोनी पत तक 2,76 लाख रुपए की लागत से 6 किलो मीटर, तथा कोचस परखन छेतर के एनेश 30 से नौवा गाउं को जोडने वाली सणक, जिसकी लागत खर्च 65 लाख है, जिसका सिलानियास मुखमंत्री सणक बिद्याले में पैसा सब जितना बाकी रह गया था अधूरा काम, उसको लेने के लिए एलोट हो गया, टेंडर में चला गया, और जो बाकी हमारा बिद्याले का भवन अधूरा रह गया था, उस सारी बिद्याले के भवन को बनवाएंगे, कि तक ही हमारे छेतर के बच्चा उसमें सहीर संग से सिच्छा ले सके यह भी काम हम कर रहे हैं यह काम दस बरस पहले से चुटा हुआ है देखे होंगे डिविया में सनत पर दुमिजला बिद्याले बना है उसमें मिटी नहीं भराया है चोकट नहीं है, किवारी नहीं है पढ़ाई नहीं हो पता है कपस्या का वही हाल है तो इस सवाल बिसो डियरी इसको मैंने उठाया था और उसमें सब पैसाय लोट हो गया अब जल्दी से उसमें भी काम लगेगा कि ताकि जो बच्चा की संख्या बढ़ रहा है तो कमरा में भी बच्चा करके बच्चा पढ़े और हमारे छेत्र की बच्चा सिच्चित हो और आगे हमारे छेत्र का नाम रोसं करे इसी सोच और विचार के साथ मैं छेत्र में लगतार सेवा के भाव से जनता के खिद्मत करने के लिए मैं खड़ा रहता हूँ और उसका पर्तिफल है कि मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि जितना हम अपने छेत्र में लगतार काम करने के लिए संहर्स कर रहे हैं और काम हमने जितना लाया है सायद किसी छेत्र में इतना काम हुआ हो की नहीं हुआ होगा ये लोग बताएंगे ये मैं नहीं कर सकता हूँ तो साथियों ये ही सब मुख मुख बाते हैं अब ज्यादा क्या कहना है समारव को समवधित करते हैं अब विदायक ने कहा कि वे जात धरम की बात राजनिती नहीं करते बलकि विकास की राजनिती करते हैं उन्होंने का कि विकास के वल करने से नहीं बलकि सोच वह चिंतन से होता है नए परिसमयन के तहट बदहाल उन्हें मिरा जिसके सर्वांगीन विकास के लिए वे कृत संकल्पित है उन्होंने लोगों से विकास के लिए जाती धर्म से उपर उठकर करमशील लोगों को अपना नुमाइंदा चुनने के अपील की ताकि छेत्र में विकास का मार्ग प्रशष्ट हो सांती विभिन विद्यालों में सिक्षक कमरे की कमी को सिग्रदूर करवाने की अस्वासन भी दिया सासाराम मंडलकारा में हत्या के मामने में सजा काट रहे बंदी का अचानक मौत हो जाने से परिजनों ने जम कर भावाल कटा बताते चले कि 30 दिसंबर 2017 को सासाराम के मुहला किला में हुए एक गैंगवार में मारे गए जैराम और महताब की मौत हो गई जिसमें जैराम के भावी ननहक चौधरी को महताब की हत्या में गिराफतार कर लिया गया था परिजनों ने बताया कि सुबह ननहक चौधरी पेसी के लिए कोट में आया था अचानक उसकी तबियत बिगर गई और शाम होते हो तो उसकी मौत हो गई कि एनम्सीय जैसे ही ले गए वहाँ पर रास्ते में उसकी देथ होगे वहाँ पर डाक्टर ने उसको देखा और बोला कि देथ हो जोड़ा है परिजनों काने कि लपरवाही की प्रादम नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है लगा तो प्रोसेस पूरा फ़लोग किया गया है तो स परिजनों उसके हत्या के पीछे साजिश बताया है और इसे जहर देकर मारने का शंका जाताई है वहीं एसपी राजेश कुमार ने कहा कि बंदी के अचानक तवियत खराब होगे और उसे अनुमंदल होस्पिटल डेहरी भरती कराया गया वहाँ इस्थिती बिगरते देख स परिजनों के अनुरोध पर नरायन मेडिकल कोलेज एंड होस्पिटल भेजा गया जहां उसकी मौत हो गई मृतक के परिजनों एव महल्लेवासियों न स्थानिये पोस्ट ओफिस चोग को जाम कर दिया जिसे हटाने के लिए एसेसबी को लाठी भांजनी पड़ी पुलिस न दोर में उनके दोरा बताया गया कि सुबह में ये कोट में आया था अपना कुछ हाजरी बगरा पे और बारा बज़े के असपास उसको जिल वापस ले जाए गया था उसके बाद कान का उसका कोई प्राबलम पहले से चल रहा था जिसका इलाज अनुमंदल सदर होस्पिटल किसी चिछिसक के दोरा देहरी में किया जा रहा था और इस कहदी के दोरा जर सुरू में अपने कान का प्राबलम वगरा कुछ बताये गया उसी अधार पर उसको पहले देहरी या नमंदल सपतार इलाज भे जा गया और आने के बाद वो अचानक कुछ देर के बाद लो करत बताये गया और उसी संदर में यह सब खरवाई होते हैं ठीक है जो भी कैदी बंदी है माली जे ननक चौधरी का बात है तो उनका कल भी कोड था जे हमार बाचीत भी हुआ आज भी कोड था कोड आने के बाद अचानक कंडिशन क्रिटिकल कैसे हो गया अचानक तबेत ख कारण ननक चौधरी का मिरित्यू हुआ है तो हम जो भी जेल प्रसाशन है और बाहरी जो प्रसाशन है उनसे हम रिक्वेट्स करते हैं कि यह जो मिरित्यू हुआ है यह मिरित्यू क्या बोलते हैं यह मत्तब कि बहुत ही खराब रिच से हुआ है इनको पॉजन दिया गया है तो यू आ रिपोर्टर, यू आ एवरीधिंग, कि किसी का चेहरा ब्लैक पड़ जाता है, हाथ ब्लैक पड़ जा रहा है, इस इस इज बीग रिजन ऑप पॉईजन, ये जहर का असर है, ठीक ना? तो मैं इस यह कहना चाहता हूँ, कि जेल से ही जो घटना घटा है, जेल से हु अब तो था थे पर हालत खराब, हमनी कई लिजा कोई बाते ना, वहिल बेहोस पड़ रहे, दम हीचत रहे, हम हलबडाय लगली कि भीयाय करा के ले चले कहा हूँ, रेफर किजिए, रेफर किजिए, कोई रेफर इधर जाज करना है, तो उजब जाज करना है, वो मोटे-मोटे बैरम आप लोग चलिए, हम लोग साथे हैं, अब तो भागने लाइक थोलो कि भागेगा, नरायनी में जाते जाते इसका मिर्दू हो गया, और अब इसमें सारा जिम्वार जेल परसासन बाड़, जेल परसासन के वोजर से ही हमरा लग्या के जान गई, और जिम्वार की लड़का आप लग्या के जान गई, जो दियस्पी साहिब रहन अलोक रंजन, हमनी के नजाइच गेंगवार में डाल देलान, हमरा लग्या के मडर भाई, हमरा लग्या के तस पर पंदर गोली लगल, वो अपने उनिये के गोली से उकर लग्या मर गई, हमनी के के लिजा, बिहान अपर भीजर में डियाईबी साहिब कधलन की गेंगवार हुआ है, एक आदमी के दस गोली, एक आदमी के एक गोली अच्छा आखरी बार अपने बिटे मुलकात कब किया था अपने, अब ही, अखरी बार हाँ, अब ही, मुलकात हुआ सदर हस्पीटल में, तो बाचित हो रह झाल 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 तरपर्देश के कासगन्ज में खेत माली को मबूली पिवाद को लेकर साज़िदार को गोली मार दी, गंभीर रूप से घायल किसान को गंभीर हाथ में अल्ली गड़ मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर कर दिया गया, गोली कान्ड का शिकार हुआ शुरू को तवाली छेत्र के तारापूर नसीर गाउं का है, क्या दाम है तुमारा प्रेम सिंग आपके भाई की गोली मानने का मामना सामला है किल लोगों ने गोली मारी तो में नहीं ने गोली मारी थे, घरभू ज़ा के उपर लड़ाई हो रही थे, गाली के जो दे रहा था, उन्हें मेरे बाई सेलेसे ने मने करी कि का अच्छे पर लोगों ने गोली मारी थे, तो अपने घर जा के अपने गरगों को लिवा के लाए दो तीन पो तीन सो पंदरे का तमझा संग लेकर आगा उसका लड़का मेरे भाई सेलेसे बतलाने लगया, तो उसने गोली माती पीछे से आके, कहा गोली लगी है बाजू में रखे पर लगी है बताया जा रहा है कि तारापो नसिर निवासी साहलेस ने अपना खेत पड़ोसी गावन निवासी रामबीर सीं को खेत बटाई पर दिया था, जिसमें रामबीर ने खेत में तरबुज और खरबुज की फालिज की थी, जिसको रामबीर कच्चे तोड़ रहा थ खेत मालिक शैलंदर ने मना किया और इसी बात को लेकर दोनों में गाली को लोज भी, बात में रामबीर ने अपने घर से तमंचा लाकर परिजनों के साथ गोली मार दी, घायल सैलंदर को उप्चार के लिए काजगंजील अस्पताल से अल्लीगर मेडिकल कोलेज को पात्मि के बाद रिफर कर दिया गया, पुलिस अदिक्चक असोक कुमार सी ने बताया कि किशान को साजिदार दुवारा गोली मार दी गई है, आरोपी के खिलाब मुक्दमा दर्ज कर ग्रफतार कर लिया गया, गामी करवाई की जा रही है अज बहरत पाकिस्तान वर्ल्ड कप मैच होने जा रहा है और लिगों में काफी उसा देखने को मिल रहा है, लोग अपने अपने तरफ से प्रेडिक्शन कर रहे है, अपने अपने तरफ से बाते कर रहे है वही इताबा जनपत में पाकिस्तान टीम के कप्तान सरफराज एहमद के मामा महभूब हसन ने कहा कि हम दुआ करते हैं कि अपकी बार फिर इंडिया जीते और पाकिस्तान को करारी हार दे आपको बता दे कि पाकिस्तान टीम के सर्फराज ऐहमद के मामा महबूब हसन भीम राओंबेटकर के क्रिसी इंजिनिरिंग कोलेज बरिश्ट चाहएक लिपिक के पदपर तैनात है जब जब इंडिया पाकिस्तान का मेच होता है तब तक सर्फराज अहमद के मामा यही कामना करते हैं कि अपने देश इंडिया की जित हो और पाकिस्तान की करारी हार हो इसी को लेकर आज पाकिस्तानी क्रिकेटर और कप्तान सरफराज आहमद के मामा ने इंडिया की जित के लिए दूआ मांगी है वही सरफराज के सगे मामा ने भारत और पाकिस्तान के अच्छे रिष्टे होने की बात कही वो हमारे देश के परधार मंतरी मोदी के अच्छे कामों का भी जिकर किया देखिए रिपोर्ट इस्वन ने चाहा तो हमारे देश की बिज़े देश के नहीं इंडिया की बिज़े होगी वो तो उसमें कोई शक्त नहीं है लेकिन तरीना कहीं आपका एक भांजा रख है सगा भांजा है बेशक हमारी भी दुआ है कि हमारा भांजा जो है हर्मायद में सेंचुरी लगाता रह है जिससे कमस्कम पाकिस्तान टीम में और कैप्टन बना रहे है अगर अच्छा रखती स्कोरिंग नहीं करेगा तो फिर कैप्टन कैसे रहेगा आप लोग जो है हमारे भांजे को हमारे पास भी आते हमारा भी रुद्वा बढ़ा दिया है तो हम दो चाहेंगे भांजा अच तो तो दोनों जगे के माहल एक ही जैसा है लेकिन ये है हमारा देज ज्यादा बेहितर रहे पाइकिस्तान के देशा अचा के करते हैं तो इतने वरसों से जहां पर शिया थैए हम जो है वनई-45 कर रहे हैं और एक्रीकल्चर इंजिनिरिग काओं जैसर सेंटर है जो कि CSA आ काव गपाओ ड़ पार वढार नाइ uh कर दो प्रइ Glück कर दो आग झाल